तो दोस्तों आज हम बनाएंगे दो चम्मच तेल में बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और चटपटा आलू की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए दोस्तों, इसमें आपको ना तो कुछ बेलना है और ना आटा गूंथना है। बनाने का तरीका बिल्कुल नया है, बहुत ही मज़े की रेसिपी है। इसके आगे समोसा कचौड़ी सारे फेल हो जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। पैन में हमने दो चम्मच तेल डाला है, उसमें डालेंगे दो सूखी मिर्च को तोड़ कर लिया हुआ है और इसमें डालेंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ को भी हमने कूट कर ली हुई है। एक छोटी सी प्याज को हमने बारीक कट करके लिया हुआ है और इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। इन सारे चीज़ को हम भून लेंगे। प्याज को ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, थोड़ा सा सौटे करना है। तो चलिए दोस्तों, नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार और इसे हम भून लेते हैं कुछ मिनटों के लिए। उसके बाद हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को उबाल लिया था और मैश कर लिया हुआ है, तो इसे हम भून लेते हैं। तो चार से पाँच मिनट तक हम इसे भूनेंगे। तो चलिए भुना गया। हरा धनिया की पत्ती थोड़ा सा डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे दोस्तों और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। चलिए उसी पैन में हम डालेंगे। तो दोस्तों उसी पैन में हम डालेंगे दो कप पानी। तो हमने दोस्तों इसमें डेढ़ कप इसी कप से हम सूजी लिए हुए हैं। तो इसमें हम दो चम्मच तेल डाल देते हैं। तो दोस्तों जिस कप से हम सूजी लेंगे उसी कप से हम दो कटोरी पानी डालेंगे। कटोरी हो या कप हो मेजरमेंट कर लीजिएगा। तो हमने कप का मेजरमेंट किया हुआ है। तो डेढ़ कटोरी सूजी के लिए हम दो कटोरी पानी डाले हैं। इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से डो की फॉर्म में लाएंगे। तो बहुत अच्छे से ये डो फॉर्म में आ जाते हैं। सूजी बहुत जल्दी पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो चलिए ये हो गया है, इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो चुका है दोस्तों, इसको हम अच्छे से मसलते हुए डो के फॉर्म में लाएंगे, थोड़ा सा चिकना करेंगे। तो देख लीजिए दोस्तों, हमने आलू भी ठंडा हो चुका है मिक्सचर। तो इसे हम छोटे-छोटे नींबू से भी छोटे-छोटे आकार के बॉल्स बना लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, वो हमने बना के रख दिया हुआ है और इसे हम अच्छे से थोड़ा सा बड़ा नींबू से थोड़ा सा बड़ा हम लेंगे, इसमें से बॉल बनाएंगे। उसके बाद इस तरीके से फैलाएंगे और उस बॉल को, आलू के जो हमने बॉल बनाए थे उसको इसमें डाल के अच्छे से इसे पैक कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, बहुत आसान रेसिपी है पर खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। एकदम से क्रिस्पी करारा और अंदर से बहुत बढ़िया लगता है, सॉफ्ट। तो दोस्तों इसके आगे तो समोसा कचौड़ी पकौड़ी सारे फेल हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे हम बहुत कम तेल में बनाएंगे। तो आप चाहे तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं, डीप फ्राई, पर हम इसे सेलो फ्राई कर रहे हैं। तो कम तेल में इसे हम बनाएंगे दोस्तों, तो भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, जैसा आपको पसंद हो। अगर आप कम तेल खाते हैं तो कम तेल का भी आप बना सकते हैं। तो चलिए इसे उलट पुलट कर अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेते हैं।
तो देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि ये नाश्ता बना कैसा है। तो देख सकते हैं ना कितना खूबसूरत नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है दोस्तों, एकदम से क्रिस्पी और करारा। तो चलिए इसे तोड़ के दिखा देते हैं। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है, देखने में ही पता।